आज वापिस से आपके साथ अमने रिखे आ रहा हूं दोरण 9 याने की स्टांडर्ड 9 का है संस्कित का 18 नंबर का चेप्टर है जो बहुती सरण और सीधी भाषा में हमें जीवन जीने का एक अच्छा तरीका समझाता है और चेप्टर का नाम भी ऐसा ही है कि गुफानी वानी में क्यारे सांब्ली न थी संस्कित में लिखा है बिल्वस्वानी न कदापी में शुत्वा आप आठ प्रसिद्ध नीतिग्रंथ जिसको हम पंच तंत्र के नाम से जानते हैं उसमें से लिया गया है पंच तंत्र जो है उसको लिखने वाले पंडित विश्णु शर्मा थे पंडित विश्णु शर्मा के बारे में हमें चेप्टर में भी उपर के साइड में बताया गया है कि संस्कुत साहितनी अनुकम क्रुती मानवामा विश्व ने अंदर जानीता अनेक जग्रंत बने है उस ग्रंत के अंदर विश्व में हर जगा पर हर देश के अंदर अगर कोई बुक आपको दिखाए देती है तो उसका नाम है पंच तंत्र पंच तंत्र ना करता पंडित विश्णु शर्मा थे उसकी अमर शक्ती आज का जो हमारी कहानी है उसके अंदर बताए गई है उसके अंदर छे प्रकार की अलग-अलग बाते भी हमें सुनिकने हो जती है उसमें एक है मित्र भेद मित्र भेद के अंदर बेशियाल बंदूओ सी अने बढ़द यानि मित्रता नो भेद एक फाट फूट ने लिदे होता है इसका खुशुर सावणन है दूसरा है मित्र सामप्रती उसके अंदर कागडा, उंदर, हरण और कच्छवे मलब काचबानी वारतों छे काकुलिक्यम उसके अंदर कागडा और घुवड की स्वाभवित वेर भावना के बारे में बताया गया है लब्द प्रणाशम उसके अंदर तंत्र के अंदर मगर और वांदरा की कहानी है और इसके इलावा है अब परिक्षित कारकम उसके अंदर विक्षो के माथा फोड़नार वालन की मुख्य कथा को दियान में रखके बताया गया है इस तरह से यहाँ पर जो पंच तंत्र है वो विश्व प्रसिद्ध है और मगद राजा की राजधानी पाटली कुत्र के अंदर सत्य रवत नाम के राजा के राजे के समय के अंदर बहुत सारी बाते इस पंच तंत्र के अंदर विश्णु शर्मा ने रख दी है उसमें से एक है आज की हमारी कहानी जिसका नाम है बिल्व सुवाणी न कदापी में शुत्वा पंच तंत्र के अंदर जाद अदर पशु पक्षी की कथा बहुती मनुरंजक होती है और उसके द्वारा हमें बहुती अच्छी बाते बताती है पंच तंत्र की रश्णा किया गया है क्या है कहानी जर्हां पध्यान से सम्गते हैं कि कस्मी नच्चं वने खर नकर नाम सीहः प्रतिवसती स्मळ यहां पर उसका टांस्टिसर भी है कि कोई एक वनमा खर नकर ये जो शेर है, उस शेर का नाम है खरनकर, खरनकर नाम नो एक सिह रहतो हतो, प्रति वसति स्मह रहतो हतो स, जो स होता है जादतर पुलिंग के लिए इसमाल होता है जिसको हम गुजाति के अंदर ते या इंग्लिश में ही कहते है अगर लड़की होती है तो वापस स की जगा सा इसमाल होता है और उसका मलब होता है शी यहाँ पर खर न खर के इसाब से यहाँ पर ते लगाया गया है that is a pronoun जिसको गुजाति में सरो नाम कहते है सर कदाची तह इतस्त तह परिभ्रह्मन अना क्षुधार तह न किंचिदपी आहारम अलब तह अब यह जो शेर है एक वार इदर से उदर भटक रहा था परिभ्रह्मन अना भटक रहा था क्षुधार तह मलब भुख थे कारण से पिड़ाय लो उसको आहार नहीं मिला तो इदर से उदर इदर से उदर भटक रहा था उसको खाने का कुछ नहीं मिला और फिर ततह सूरियास्त समय सूरियस्त हो जाता है ऐसे समय में एकाम महती गुहा दरश्टवास चिंतियत हो शाम का समय हो जाता है अभी तो उसको खाना नहीं मिला उसके कारण से वो विचारा सूचने लग पाया तो आज पूरा दिन का खाना मेरे आथ में नहीं आया, क्या खाऊंगा, ऐसे ही पची सुरियास्त आथमवाने विड़ाए एक मुट्टी गुफा जिसको गुजराती में दर्भी कहते हैं, जिसको इंगलिश में कहते हैं डैन, उसको देखा उसने और तेड़े विचारी हो, कि खरेखर, यहां पर सुर गाया है, नूनम मलब खरेखर, इतस्याम गुहायाम र तत एतह इस तरह से अत्रेव निगुडोह गुत्वा तिस्ठाती इवह आती हूँ, अहीं छुपाईने, जो भी प्राणी आएगा, जो भी पशुआएगा, उसको खा कर मैं अपना पेट भर सकता हूँ, इस तरह से कहानी कुछ प्रकार से जारी एक एक उप्सरस्चा जंग और जंगल के अंदर जंगलों का राजा शेर रहता है, शेर का नाम है करनकर, और वो पूरा दिन इदर सुदर गुम रहा है, पर तो उसको खाने में कुछ नहीं मिलता है, तो आखिरकार शाम का समय हो जाता है, बड़ी सी उसने गुफा, एक बैन उसने देखी, उसको देख करो सोच में पड़ जाता है, कि जरूर इस गुफा के अंदर कोई न कोई जीव, कोई न कोई प्राणी आके रहता होगा, तो क्यों न मैं इसके अंदर छुपके से रहता हूं, और जब भी वो शाम को आएगा, तो मैं उसको खाकर अपना आज का जो पेड़ भनने का कारिया है, वो समपन कर सकता हूं, इस तरह से शेर जो है वो उस गुफा के अंदर जाके बस जाता है, एतस तीन अंतरे गुआ याम स्वामी दधी पुच्छ नाम होगा, शुगाल, समाग अच्छत होग, अब ये जो है, वो है शुगाल यानिकी शियार, ये जो गुफा का मालिक थ पहुच्चो, सच यावत पश्यती, उसने आकर पश्यती मलब देखना, दुर्श्यती मलब देखना, जुए चे, तावत, यावत, तावत, जो तो के इस आप समय स्वाल करते हैं, सीह पदपदती ही, यालिके सीहना पगलाना निशान, उसने देखा, कि उसकी जो बड़ी सी ड यानि कि ये जो गुफा है, उस गुफा का मालिक तो मैं हूँ, तो इस गुफा के अंदर, शेर के पाव के निशान, गुफायां प्रविष्टया, गुफा के अंदर प्रवेश होते वे दिखाय दे रहे हैं, नच बहीरागताह, पश्यतह, बाहार आउता नथी देखाता, इसलिए शुगालह, चिन्तेयतह, आती शियाले विचारियो, के ओहु, विनस्त्रती, अरे, अब तुमे मरा, हूँ तो मरियो, नूनम एक कस्मीन बिले है, सीह, एतस्तिन तर क्यामी, खरेकर आजे दर, यानिका गुफा छे, एमा सीह छे, एवु मारू धारू छे, एवु मा ऐसा सोचकर आओ विचारी, और तेने दूर रही और आवाज करवा लाग गयो, वो गुफा को बता रहा है, लोमडी जो होती है, शिया जिसकों फॉक्स केते, पहुंती चतूर चाला क्राणी में माना जाता है, लितुरंती उसने उसका सॉलूशन निकाला, उसने फाइनल कि आगे दूर खड़ा रहता हूं, चलो ट्राइ करते हैं कि शायद बुद्धी यहाँ पर काम आ जाए, क्योंकि शेर के सामने लड़के तो जीत नहीं सकते हैं, अगर बुद्धी है, तो कभी-कभी मुश्किली का सॉलूशन जरू निकल सकता है, वो वहाँ पर दूर खड़ा नहीं है, कि यस्मानम ता सह कृतस्मीन यदा बाहयती प्रत्यागमिशतीन तदा तौमनमामम आकर्शामी, तो वह दर को गुफा को जैसे कोई living thing हो, कोई सजीव चीज हो, उस तरह से गुफा के साथ बातचित करता है, एर अपनी गुफा से बोलता है, कि हे दर, हे गुफा, अरे ओदर, हुँ तने याद नदी, कि मैं तारी साते शरत करी हती, कि जाने उबार दी पाच्छो आओ, तुमने आवकारिश, मलब तुम मुझे invite करेगा, welcome करेगा, यदी त्वा मामन आहयशती, जो तुमने नहीं बोलावे, तर ही, तो, अहम दितियव इल्लम यास्मीन इत ही, तो बिजा दर्मा में कोई दूसरी कुफा में चला जाओंगा, इस तरह से लोमडी ने अपना दिमाग दोडाया, शियाल ने अपना दिमाग दोडाया, और उसने सोचा के चलो, इस तरह से शायद तक अगर अंदर शेर है, तो जरूर इसका कुछ ना कुछ solution या answer आएग इस तरह से वहाँ पर जो शेर है, वो अंदर की साइड में बैठा है, वो सोच में पढ़ जाता है, शेर अचिंते अतह, ननुमेशाम गुहाया सवामी सदा समाहम करोती ही, उनने लागे छे कि आ सीन जे छे एक खरेकर आगुफा ने हमेशा जो है, गुफा उसको बुलाती ह कि अपने मालिक को, यानि कि लोमडी को बुलाती होगी, अब यहाँ पर यह बुला नहीं रही है, क्योंकि मैं अंदर आ चुका हूँ, अब क्या करें, तदा हम आवेशम करों ही, अब इसके लिए मुझे इस गुफा क्या, बदले मुझे ही उसका आहवान करना पड़ेगा, आतिस तरह से देखो, लोमडी जूर से बोल रही है गुफा को, यह दर है, और यह पाउं के निशान आपको दिख रहे है, तो हाँ सामड़ी इने शेरे विचार करों, कि खरे खरा गुफा सदा पोताना मालिक ने आवकारे छे, परन्तु शायद मारी भी के एक बोलती न थी गुफा यानिके डैन, तो हुँ आने बोलाओ, और आप्रमाने दर माथी यानिकी गुफा माथी प्रवेशी और शायद वो अंदर आ जाये, तो मैं उसका भोजन कर लूँगा, इस तरह से शेर ने सुर लिया, और तुरन्ती शेर ने वो जो लोमडी है, उसको बुलाने का स गुफ लिया, सहसा शुगाला आवान करोती, और सिहां से उच्छ गरजना प्रतिध्वनिम, और इस तरह से जोर जो से आवाज करने लगा, और शेर की गरजना सुनते ही, उच्छ उच्छ साथ से शियार ने बोलाव लागियो के अंदर आ जाओ, अंदर आ जाओ, अंदर आ पाउंड हो रहा था, और उसके कारण से जंगल के अंदर जो दूसरे भी जानवर थे, उसको सुनते भईबीत हो जाते हैं, डर जाते हैं, और शुगाल भी है, उसने समझ लिया के हाँ, अंदर और कोई नहीं परणतु शेर महराज है, और वो मुझे बुला रहा हैं, और इ न कुरुतम न शूबते, ससुच्चते यून करत्योनागतम, वनुत्र संस्ततम समागतम जराहा, बिल्वस्वानी न कदापी में शुत्वा, कि जो न आवनार करे चे, ते शूबे चे, जो मलब आपको आता है, और आपको करते हूँ तो अच्छी बात हैं, पर तो जो चीज इस वन में रहता हूँ, पर तो मैंने कभी गुफा को इस तरह से बोलते हूए मैंने सुना, नहीं है, इस तरह से जंकल का राजा भले, बहादूर हो, टाकात वर हो, शक्तिशाली हो, पर तो हाँ, जहाँ पर बुद्धी होती है, वहाँ पर शक्तिकाम आती नहीं है, पर देखेंगे टिपणी के अंद जिसमें आपको समानार्थी शब्द मिनिव विये हुए हैं, खर न खर वो एक शेर का नाम था, शुधार्त हा मलब भूख्थी पिड़ाया हुआ, आप वन वर्ड में आंस लिख सकते हो, that is भूख्यो, जीव हा मलब प्राणी को केते हैं, ज इवुडः यानिके संतायडो या चुपायडो, ददिपुच्छ यहाँ पर लोम्डी का नाम ददिपुच्छ था, शुगाल यानिके शियाल, रवह, ध्वनी यापर आवाज को केते हैं, और समय यहाँ पर समय के इसाप्षनी लिया गया है, यहाँ पर समय का मतलब होता है शरत या पिनियम, अब कुछ त्रिलिंग शब्द है, गुहा यानिके गुफा, सीना पदपदती ही, सीना पगलानी यानिके छापनी निशानी, प्रतिध्वनी जिसको मैंने बताया था, इकोर साउन यानिके पढगा, जरा, मलब रुद्धावस्ता, घडपड को कहते हैं, नपुसखलिंग है वर्ड, यानिके बिलवम, तो है दरह, मलब बुफा को कहेंगे, और भयम, यानिके डर को कहते हैं, आप खास कर अब्ज़रेशन करो, कि पुलिंग जो होता है उसमें हर एक वर्ड के पीछे डबल डॉट, यानिके विसग लगाया जाता है, तो आकारान जो है, वो ज्यादातर इसमें लगता है, जबकि इसमें इकारान लगता है, आप यहापर देख सकते हो, और नपुसखलिंग में खास करो होता है हलन्त वाला म, जिसको गुजरादी मैं को है, खोडो म, या फिर म की जगा रिप्लेस करके बिंदी भी आप लगा सकते हो, तो यह हमारे थे कुछ मीनिंग्स, आगी के साइड में है समास, खुधार्तह, खुधया आर्तह, यह तृतिय अतत्पुरिश का समास है, जब या से डिजोइन हुआ, यानि कि यह तृतिय अतत्पुरिश का है, खुधा मलबता है भूख, और आकारान दोता है, तो उसमे हमेशा डंडी अकटा के या लगाना पड़ता है, अगर हो आकारान शब्द है तो, सुरियास्त समय है, यहाँ पर सिय से डिजोइन हुआ है, तो सिय हमेशा सस्टी तक पुरिश में इसमाल होता है, यानि कि छठी विबक्ति में आता है, सीह पदपदती ही, यहाँ पर वाप आया था, यहाँ पर भई अकारांध है, तो उसमें एन या एन लगाया जाता है, तो वो अकारांध के अंदर एन लगाते है, तो तुरुतिया, अकारांध के अंदर डंडी अटा के या लगाते है, तो तुरुतिया, ठीक है, नाव उसी तरह से हम देखते कृदंद, देखो जब भी end में अगर त्वा शब्द लगता है तो हमेशा आपको समझना है कि वो भूत कुरुदन के अंदर आता है ठीक है तो हमेशा आप याद रखे आगे भी हम कुरुदन के अंदर से ध्यान रखेंगे पर यह जो त्वा होता है वो संबंदक रुदन के अंदर साब से लिया जाता है उसी तरह से तियर लगता है तो उसमें भी शब के साथ कुछ भी हाफ लगे तो वो आपका अमिशा संबंदक रुदन के अंदर रहता है आगे उसके बारे में डिस्कुशन करते हैं तो यह आपर बताया गया है, कुछ प्रकास है, अब आपके MCQ के अंदर क्वेशन पूछे गया है, कि दुश्यह, सीह, वने, इत, तत, परिभ्रमणम करोता है, जो शेर था, वन के अंदर किस तरह से गूम रहा था, तो क्षुधार था, मलब भूखा गूम रहा था, शुगाल अस्य नाम किम आसित है, शुगाल मलब लोमडी, लोमडी का नाम क्या था, तो खर नखर तो शेर का नाम था, मददमत हाथी का नाम था, पर वो यहाँ पर नहीं है, दधी पुछ लोमडी का नाम है, और दधी पुछ के अंदर जो spelling mistakes है, उसके काहां से आप देख स शेर करता है, तो शेर यानि की हमारे खर नखर भाय साब प्रवेश कर चुके है, एक वाक्य में संस्कुत में जवाब देना है, सुरियस्त समय सीह किम आपश्यत ह, तो यापको किम के जगा पर आपको रिप्लेस करना है, कि सुरियस्त समय ये एस इडिस जाएगा, फिर आप मह है, छलंत वाला मह है, तो यहाद पर उसको रिप्लेस करना होता है, जाधा तर question की हिसाब समय यहापर देखना होता है, देखो यहाँ पर क्या दिया है, कस्य है, यहाँ पर आंसर में आया है, सिहस्य, शुगालः कस्य पदबदतिया पश्यत, तो उसने शेर की पदबदति देखी थी, शुगालःस्य वचनम शुत्वा सिह, किम पर करोता, शुगालःस्य वचनम शुत्वा सिह, सहसा, शुगलम आहियम मलब उसको आहवान करता है कि अंदर आ जाओ अंदर आ जाओ यहाँ पर आहियम यहाँ पर बिंदी लगा रखी है क्योंकि यहाँ पर मह है रिप्लेस करना है बिल्वस्वानी कदापिन शुत्वा इति वाक्यम कह मलब कौन बोलता है तो देखो यहाँ पर डबल डोट यहाँ पर भी डबल डोट शुगालह वदती एंद फुल स्टॉप बनेगा नाव यह आपका घटना गरम के इससाब से क्योंकि अंसर आता है कि शुगालम अपितत दूरम पलायंत इतिम अपतत यह आपको पढ़ना है और स्टोरी के इससाब से उसको लाइन वाइस करना है उसके आंसर यहाँ पर दिया है सबसे पहले आएगा सेकेंड केक्षुदारत हसीह कंचिदा आहारा नौ उसको प्राप्त होता है उसके बाद आपको मिलेगा यह जो है फरस्ट वाला कि यहाँ पर जो दिया गया है उसके इससाब से जो नंबर दिया है 2, 5, 4, 6, 3 और 1 उसके इससाब यहाँ पर देखोगे तो आप उसको अंसर एजली आपको प्राप्त होगा नौ कुरुदन के बारे में आपको बात कर रहे थे अगर त्वा से एंडिंग होता है त्वा यानिकि त्वा हाफ होता है वाके साथ तो आप देख सकते हो द्रश्ट वा भूत वा उसी तर यहां अगर तुम दुम घूम पूम से अंडिंग होता है तो हमेशा हेट वर्थक जुरुदन को होता है यह अप सकते हो तुम दिया हुआ है ठीक है तो देखो, आंशर के अंदर ऐ हटा दिया है ची as it is र है वह होता क्या होता है वर्तमान क्या में तो टी होता है तो भूध काल के टेबल रहिसार आप सचेक करना है अगी वर्तमान काल में जाना है और देखा तो वहाँ पर तकादी तो आ हटाओ तर का ती करो, एक्स्ट्रा मौ लगाओ, फ्री चेंजिज, यनि कि A एक खटाया है, यह तर हटाया है, वह पती लगाओ, वह पती लगाओ, यह आप कहां से बना, सिम्ह वापिस से यहां पर भी A हटाना है, क्योंकि बुद्ध कलमे से वर्त्मान कलमे जाते हैं, तो आपको A समास के बारे हम बताया गया है समास आपके इसके अंदर सारे के सारे ततपुरिश समास आगे हमने देखए के सुर्यास्त स्य अगर स्य प्रफ से आपके गुज़ाते गुज़ाते question answers है के सानना समय गुफाने जोएने सीहे शू विचारियू तो सानना समय गुफाने जोएने सीहे विचारियू के खरे खरा गुफा मा रातरे कोई प्राणी आऊशे तो आम short and sweet के अंदर जितना हो सके उसमें इतने अंदर से ही word आप as it is copy कर सकते हो यहाँ पर शू विचारियू वहाँ तक को उसने as it is तो कभी कभी क्या होता है जो checker होता उसको idea लगता है कि नहीं इसको आता है और आपकी spelling mistake भी नहीं होती है तो जो यहाँ पर question वाला word होता है उसको हटा कर जो बाकी वाले word होते है वो as it is copy करना भी एक कला है ठीक है फिर बाद में लिखने नहीं का कि आ गुफामा रात्रे कोई प्राणी आऊशे ऐसा उसने सोचा गुफाना स्वामी शियारे गुफा आगर पगलानी निशानी जोईने शू विचारियू गुफाना स्वामी शियारे गुफा अगर पगलानी निशानी जोईने विचारियू के अरे हूँ तो नस्त था यह अवलब मेरी तो मौत आगे साचेज आ गुफामा सीह हशे ऐसा मेरा मानना है तो अवे हूँ शू करू ऐसा वो सोच में पढ़ जाता है गुफा थी दूर रही अने शियारे गुफानी कई शरत गुफा को याद करवाई तो आंसर दिया है गुफा थी दूर रही अने शियारे मोटा आवाजे कहीं के ए गुफा शूतन याद न थी के में तारे साथे शरत करिया थी के जारे पंबार थी आओ तारे मन अमिश आओ लावकारवानोज, कैम, तु भुले गई छो, या आपको डायलोग, अगर थोड़ा बहुत अबनी वाइशा में लिखना चाहते हो, कर सकते हो, कोशिन नमबर पूर, आप वारता पर थे आपको कौन सा बूध, कौन सा मूरल मिलता है, तो देखो यहां पर भी ऐसा ही लिखाया आप आरता पर थे आपने बोध मड़े छेके, आवनारी आप पती, मलब जो आने वाली विपती है, अगर उसकी जान हो जाए, तो उससे डरना नहीं चाहिए, और उसके बारे में solution डूनना चाहिए, बच्ची शकाय, तेनों उपाय शोध हो जो यह, अगर उसके वक्त, अग हमारे भाय साब, यानि की, जो हमारे खर नखर शेर भहिया थे, उसको एडवाइस दी, कि जो आपको अच्छा लगे ना, ऐसा कारी आपको करना चाहिए, जो आपको सेट नहीं होता है ना, ऐसा कारी आपको नहीं करना चाहिए, मैं जंगल मा रहता हूं, घरडो थे यह, तो हो भुत्वात इस्ठामी ही, आथी अहीं जो संतायने उभो रहूं छू, नूनम अस्मीन बिले है, सीह इती तरक्यामी, खरे खरा गुफामा सीचे, एउँ धारू छू, यदि तुम मान आया सी, तर ही अहम वितिय बिल्ले यास्मानी, जो तु मने नहीं बोलावे, तुम ब भोज्यम प्रवेशती, आम ते गुफामा प्रवेशी ने मारू भोजन बन्षे, अनेव, अन्य अपी पशवाह, भैबीता अभवनाह, आना थी, बिजा पशुव पण भैबीत्थया, बिल्वस्वानी नकतापी में शुत्वा, बिल्ल याने की गुफानी वानी, दर्नी व सकते हैं, यदा का मतलब होता है ज्यारे, तदा का मतलब होता है तेम या ते प्रमाने, कुत्र मतलब क्या, ये क्वेश्चन वाला वर्ड है, इतह मलब अहीं थी और सरोदा मलब हमेशा, आई विश के मैं आप आज को बहुत अच्छ तरा से ये पुरा का प्रोरा चेप्टर विथ एक्सरसाइज करवा दिया, अगर आपको कुछ ऐसा लगता है कि कुछ गलतिया हो रही है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो प्लीज नीचे कमेंड बॉक्स के अंदर आप अपने जरूर क्वेश्चन रखेगा, हो सकता है कि थोड़ी बहुत मुझसे भी गलती तो आप ज़रूर मुझे करेक्ट करने की कुशिश करेगा, थैंक्यू बेरमच, आपका दोस्त, आपका मित्र, आपका सर, आपका गुरू, मेहंदर जोशी, आपका अबारी है